हैलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं वेद कुमार के घरे लुनुच्खे और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गर्दन की मौच यानि गर्दन में जो सर्वाइकल का दर्द होता है उसको दूर करने का एक सर्वत्तम और आयरवेदी कुपाए दोस्तों गर्दन में अकडन गर्दन में मौच आना गर्दन में दर्द होना एक ऐसी समस्या है जिसे हो जाए वो बहुत जादा परिसान रहता है और ऐसा दर्द जादतर लोगों को हो जाता है महिलाएं हो या पुरुष ये किसी को भी हो सकता है और किसी भी उमर में हो सकता ह इसमें रोगी को तकलीफ बहुत होती है, गर्दन में अकड़न होने पर गर्दन सिर्फ एक ही डारेक्शन में रहती है और उसे इधर उधर हिलाने या घुमाने पर बहुत तेज दर्द होता है, ये समस्य किसी की 3-4 दिन में ठीक हो जाती है, किसी की एक हपते में तो किसी को 15 दिनों से जादे भी लग सकते हैं, ऐसे में व्यक्ति कोई भी काम ठीक से नहीं कर पाता है और वो जैसे ही गर्दन को घुमाने की कोशिस करता है तो उसमें बहुत तेज दर्द होने लगता है, दोस्तो जैसे ही आपको महसूस होता है कि आपकी गर्दन में अकड़न हो रहे हैं, इसके लिए आप ले लिजे 50 ग्राम सुद्ध सरसों का तेल और 5 कलिया आप लहसुन के ले लिजे, तेल को गर्म होने के लिए गैस के उपर रखें और उस तेल में ये 5 कलिया लहसुन की छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर उसमें डाल दीजे, और तेल को पूरी तरह से काली ना पड़ जाए, पूरी तरह से जल ना जाए, जब ये जल जाए पूरी तरह से तो दोस्तो इस तेल को गैस से उतार कर थोड़ा ठंडा होने दे, और जब ये हलका गरम रह जाए, तब इस तेल से अपने गर्दन के उपर हलके हाथ से मालिस करें, ये मा इसे आपकी गर्दन का दर्द, सर्वाइकल का दर्द दो दिन के अंदर ठीक हो जाएगा इसका कोई side effect नहीं है, इससे कोई नुकसान आपको नहीं होगा ये बहुती सर्वप्थम हो पाये है गर्दन के तमाम तरह के दर्द को दूर करने का ये बहुत ही अच्छा हो पाय है एक बार आप इसको जरूर आजमा कर देखें दोस्तो आज के लिए सिर्फ इतना ही हमारी ये वीडियो और बताएगे नोसका आपको अच्छा लगा हो तो हमारी चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें दूसरे लोगों के साथ भी इस वीडियो को चुरूर शेयर करें वीडियो देखने और सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद